हेलो ऑल, इस वीडियो में हम देखते हैं कि परचेज अकाउंट को किन किन केसेस में हम क्रेडिट करते हैं। और हमको एक रूल पता है कि परचेज अकाउंट एक नॉमिनल अकाउंट है और नॉमिनल में भी ये एक्सपेंस है, और क्योंकि एक्सपेंस है तो नॉमिनल अकाउंट में डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, तो ये डेबिट होता है। तो हमने अभी तक पढ़ा होगा कि परचेज अकाउंट हमेशा डेबिट होता है, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जिसमें कि परचेज अकाउंट क्रेडिट होता है। आज हम ये देखते हैं कि कब क्रेडिट होता है परचेज अकाउंट। तो जब आप परचेज करते हो तो क्या एंट्री करते हो? आप क्या एंट्री करोगे? Purchase account debit to cash account करोगे, कैश पेमेंट दिया है बैंक से करोगे क्रेडिट, अगर आपने चेक दिया है, और अगर उधार आपने खरीदा है तो आप क्रेडिटर को क्रेडिट करोगे, क्योंकि क्रेडिटर से ही तो आप उधार खरीदते हो, क्रेडिटर सप्लायर होता है। और ये जो अमाउंट होती है यहाँ पे क्या लिखोगे आप? यहाँ पे कॉस्ट प्राइस लिखोगे, यानी कि परचेज की एंट्री कॉस्ट प्राइस से होती है। और सेल्स की एंट्री क्या होती है? सेल्स की एंट्री क्या होगी? कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा अगर कैश मिला है, और चेक मिला है तो बैंक डेबिट हो जाएगा, और अगर उधार है तो डेटर डेबिट हो जाएगा। <clears throat> और क्रेडिट क्या होगा? क्रेडिट सेल होगा। और ये जो एंट्री होती है ये किस अमाउंट से आप करते हो? ये आप करते हो सेलिंग प्राइस से। अब हमें क्या देखना है कि जो परचेज किया अगर वो सेल नहीं हुआ तो क्या-क्या हो सकता है। या तो हो सकता है कि सामान में आग लग जाए, लॉस बाय फायर, ठीक है, या फिर आप उसको फ्री सैंपल में बांट दो जिसे कि एडवर्टाइजमेंट भी बोलते हैं, या फिर आप फ्री सैंपल भी बोल सकते हो। या फिर आपने जो सामान खरीदा है वो चैरिटी में आपने दे दिया, या फिर उस, उस सामान से आपने एसेट बना ली। आपका जो है टिम्बर का काम है, आपने क्या किया, टिम्बर को बेचा नहीं, टिम्बर से आपने एक फर्नीचर बना लिया अपने ऑफिस के लिए। या फिर आपका एयर कंडीशन का काम है, आपने एयर कंडीशन को बेचा नहीं, एयर कंडीशन को अपने ऑफिस में ही लगा लिया। तो ऑफिस में लगा लिया तो क्या हो गया, वो फिक्स एसेट बन गई आपके लिए। और या फिर मालिक उस सामान को अपने घर ले गया। हो सकता है कि कोई मशीनरी है आप बेचने के लिए खरीदते हो, लेकिन मालिक को उस मशीन की घर पे जरूरत थी तो एक मशीन वो अपने घर ले गए। तो जो परचेज किया वो सेल तो हुआ नहीं इन सब केसेस में। तो जब सेल हुआ नहीं इन केसेस में तो क्या होगा, लॉस बाय फायर होगा तो लॉस बाय फायर डेबिट होगा, एडवर्टीजमेंट में दोगे तो एडवर्टीजमेंट डेबिट होगा, चैरिटी में दोगे तो चैरिटी डेबिट होगा, एसेट बनाओगे उससे तो एसेट डेबिट हो जाएगा, अगर मालिक ने उसकी ड्राइंग्स कर ली तो ड्राइंग डेबिट हो जाएगा। और क्रेडिट क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे क्रेडिट होगा परचेज अकाउंट। और समझने वाली बात क्या है, परचेज अकाउंट जब क्रेडिट हुआ है तो हम किससे एंट्री करेंगे, कॉस्ट प्राइस से एंट्री करेंगे। तो यानी कि ये चार पांच केसेस हैं, इनमें क्या है, आपने जो सामान खरीदा वो बेचा नहीं, तो बेचा नहीं तो क्या क्या हो सकता है उसके पास, या तो हो सकता है उसमें आग लग जाए, या एडवर्टीजमेंट की तरह, या फ्री सैंपल की तरह आप उसको दे दो, या फिर चैरिटी में दे दो उसको, या उससे एसेट बना लो, या मालिक अपने घर ले जाए उसको। तो ये सारी चीजें कॉस्ट प्राइस से ट्रीट होती हैं और इसमें क्रेडिट क्या होता है, परचेज होता है। तो जब परचेज क्रेडिट होता है तो आपको क्या ध्यान रखना है, हमेशा कॉस्ट प्राइस पे होगा। और सेल, सेल की जब एंट्री होती है वो हमेशा सेलिंग प्राइस पे होती है। अब अगर इसका आप एग्जाम्पल देखो, इसका एग्जाम्पल देखो, goods costing 500, selling price 600, given as charity. तो अब ये देखो यहाँ पे दो अमाउंट है, एक तो पाँच सौ रुपये है और एक छः सौ रुपये है। पाँच सौ रुपये कॉस्ट प्राइस है और छः सौ रुपये आपका सेलिंग प्राइस है। तो इसकी एंट्री आप कैसे करोगे, चैरिटी में दिया है तो चैरिटी एक आपका एक्सपेंस होता है, चैरिटी डेबिट टू परचेज, तो यहाँ पे परचेज क्रेडिट हो जाएगा। किस अमाउंट से होगा, और परचेज हमेशा कॉस्ट प्राइस से होता है, तो यहाँ पे पाँच सौ रुपये की अमाउंट से आपकी ये वाली एंट्री हो जाएगी। तो ऐसे ही चाहे चैरिटी में दो या लॉस बाय फायर करोगे तो लॉस बाय फायर को डेबिट कर दो चैरिटी की जगह, या फिर मालिक अपने घर ले गया तो चैरिटी की जगह ड्राइंग लिख दो। तो इस तरीके से एंट्री होगी। लेकिन सेल की एंट्री अगर होती इसी केस में, जैसे goods costing 500 rupees sold for 600, अगर ये एंट्री है तो क्या होगा, देखो हम क्या एंट्री करेंगे, सेल की एंट्री करेंगे सीधी सीधी सी, cash account debited to sales account. अब हमें पता है सेल्स की एंट्री सेलिंग प्राइस से होती है, तो ये एंट्री किस प्राइस से हो जाएगी, छह सौ रुपये से।
ठीक है, तो जहाँ भी आपको ध्यान रखना है, आपको क्या ध्यान रखना है, जहाँ भी परचेज आएगा वहाँ पे हम कॉस्ट प्राइस से एंट्री करेंगे, और जहाँ भी सेल आएगा, जहाँ भी सेल आएगा वहाँ पे सेलिंग प्राइस से एंट्री होती है। तो ये तो हमको पता ही है कि सेल की एंट्री सेलिंग प्राइस से होती है और सेल्स क्रेडिट होता है, लेकिन परचेज कहाँ पे क्रेडिट होता है, किन किन केसेस में होता है, वो हमने इस वीडियो में देखा है। तो ये थोड़ा एक्सेप्शनल केसेस है, परचेज अकाउंट तो हम नॉर्मली डेबिट करते हैं, लेकिन इन इन केसेस में हम परचेज को क्रेडिट करेंगे। So that is it for this lecture. Thank you.